दुनिया का इतिहास पूछता, रोम कहाँ यूनान कहाँ है। घर घर में शुभ अग्नि जलाता वह उन्नत ईरान कहाँ है। दीप बुझे पश्चिमी गगन के व्याप्त हुआ बरबर अंधियारा, किंतु चीर कर तम की छाती चमका हिंदुस्तान हमारा। हमने उर का स्नेह लुटाकर पीड़ित ईरानी पाले हैं, निज जीवन की ज्योति जलाकर मानवता के दीपक बाले। जग को अमृत का घट देकर हमने विष का पान किया था, अंबर के ललाट को चूमा तल सिंध को छान लिया था। साक्षी है इतिहास तभी से जग में अनुपम अभिनय होता, और पूरब में उगता है सूरज पश्चिम के तम में लय होता, पश्चिम के तम में लय होता। ये भूमि वीर प्रसूता है, ये मातृभूमि है। मातृभूमि केवल कवि की कल्पना नहीं है, यह मातृभूमि मंत्र दृष्टा ऋषियों की धारणा है। ये मातृभूमि है जिसके मातृ शब्द को लेकर के अरेबियों ने मादरे वतन रचा, जिसके मातृ शब्द को लेकर के अंग्रेजी संसार में मदर शब्द अंग्रेजी संसार को मिला। ये वही मातृ शब्द है। विज्ञान जगत को इसी मातृ शब्द ने संपूर्ण ब्रह्मांड के जो अधिष्ठात्र रूप है उसमें एक शब्द मैटर दिया। What is the consciousness, what is the matter. अभी विज्ञान को भारतीय दर्शन के आधार पर समझने की प्रक्रिया प्रारंभ करनी है। सावरकर इसी मातृभूमि से प्रेरणा लेते थे। जब ये भारतीय संसार, आध्यात्मिक संसार केवल कॉन्शसनेस की आराधना करता रहा, तब सावरकर ने याद दिलाया कि उस कॉन्शसनेस की आराधना में चकाचौंध लोगों, ये कॉन्शसनेस जिस मातृभूमि की, जिस प्रबल शक्ति की गोद में पलता है, उस मातृभूमि की ओर देखना भी सीख लो। ये कॉन्शसनेस, ये जो शिव है, ये जगत जननी पराम्बा भगवती भवानी के गर्भ से उत्पन्न हुआ है। और इस जगत जननी को, इस मातृभूमि को इसकी ऐसी दुर्दशा, और इसलिए उनका पूरा जीवन ही जिसे शिव शक्ति कहा है भारतीय दर्शन ने, शक्ति की आराधना में बीता है। शक्ति स्वरूपा मातृभूमि। उनका जो संपूर्ण साहित्य है शक्ति की आराधना है, शक्ति है, शौर्य है, उसमें कहीं भी का पुरुषता को कोई जगह नहीं, कायरता के लिए कोई जगह नहीं। और सात समंदर पार जाते हैं तब उनकी साहित्य यात्रा प्रारंभ होती है। ये एक जिसको कहते हैं कि पूर्व जन्म की कोई अधूरी आस थी, कोई घाव था, मुगलों की करनी का घाव रहा होगा या भारत पर विदेशी आक्रमण आक्रांताओं का घाव रहा होगा, वो घाव लेकर के ही वो इस धरता, धरती पर जन्मे। इसलिए वह जन्मजात देशभक्त थे। कोई देशभक्ति उनको किसी परंपरा से मिली हो, कहीं उनके साथ किसी ट्रेन में थप्पड़ मारने की या ट्रेन से ढकेल देने की घटना घटी हो, ऐसा नहीं था। जन्मजात देशभक्त थे। उनको यह पुरखों की परंपरा उनके मानस पटल में बचपन से बसी हुई थी और इसलिए अंतिम सांस तक वह अडिग रहे, अविचल रहे। पहला जो उन्होंने साहित्य रचा था वो चर्चा हो चुकी है मैजिनी की। इसलिए क्रांति क्या होती है, क्रांतिकारी का जीवन क्या होता है, वही उनको सबसे ज्यादा आकर्षित करता था। शक्ति जो है क्रांति के आधार पर प्राप्त होती। माओ जो कहता था सत्ता बंदूक की नली से निकलती, सावरकर तो ये नहीं कहते थे, लेकिन उनको मालूम था कि जो सत्ता है उसका अधिष्ठान पराक्रम है, शौर्य है। और इसलिए भारतीय स्वातंत्र समर का जो पहला पराक्रम था जो अंग्रेजों के विरुद्ध प्रकट हुआ था, जिसको अंग्रेजों ने साजिश के अंतर्गत छुपा लिया था, इस भारतीय गदर को जो first struggle of the freedom movement, प्रथम स्वातंत्र समर के रूप में उन्होंने 1908 में लंदन में लिखा। और उसके बाद उनकी ये जो यात्रा थी आगे चलती रही। जो घटना घटी, कर्नल वाइली को गोली लगी, उसके बाद सिखों के इतिहास को भी उन्होंने लिखा। सिखों का इतिहास जो उनका लिखित था वो ग्रंथ मिलता नहीं, क्योंकि पांडुलिपि अंग्रेजों ने जब्त कर ली, वापस मिली नहीं। बाद में उन्होंने अनेक संदर्भों से अनेक अपने निबंधों में उसका वर्णन किया है स्फुट रूप में। लेकिन जो उनकी वह प्रथम स्वातंत्र समर नाम की पुस्तक थी, जिसने पूरे ब्रिटिश साम्राज्य में खलबली मचा दी। वह पुस्तक जब्त हुई, प्रकाशन से पहले जब्त हुई, लेकिन किसी तरह से वो क्रांतिकारियों के हाथ में पहुंची और पेरिस में उसका प्रकाशन हुआ। लाहौर में सरदार भगत सिंह के हाथ लगी, उन्होंने प्रकाशित किया। इस प्रकार से वह पुस्तक आगे बढ़ गई। इसके बाद उनकी जो साहित्य यात्रा है सावरकर की, वह विराम लेती है, क्योंकि वह अंडमान के कठोर कारावास में निरुद्ध हो जाते हैं। लिखने का कोई साधन नहीं है, लेकिन उसके बाद भी वह, जैसा बताया गया, दस हजार से अधिक पंक्तियां उन्होंने कोयले से, कील से, अंडमान में जहाँ जहाँ जगह मिली उनको जब मौका मिला उन्होंने सारे अक्षरों से उन दीवालों को भर डाला। और केवल भरते ही नहीं थे, <clears throat> हमने श्रुत परंपरा देखी है इस देश में। महाभारत में शंख और लिखित की कहानी आती है, यहाँ हम लिखत परंपरा देख रहे हैं। एक महात्मा रोज जो जो उसके मन में भाव आते हैं, जिसको कभी अटल जी ने लिखा था, उनकी याद करें, जो बरसों रहे जेल में उनकी याद करें, जो फांसी पर चढ़े खेल में उनकी याद करें। याद करें काला पानी को, अंग्रेजों की मनमानी को, कोल्हू में जुट तेल पेरते सावरकर से बलिदानी को। अन्यायी से लड़ें दया की मत फरियाद करें, उनकी याद करें, उनकी याद करें। तो कोल्हू में जुटकर तेल पेरते समय उनके मनोमस्तिष्क से जो क्रांति ज्वार प्रकट होता था उसको वह भूलते नहीं थे, मेमोराइज करते थे और जा करके उसको फिर दीवालों पर अंकित कर देते थे, अंकित करके फिर याद करते थे। ये दस हजार पंक्तियां जो उनके मन से वेद मंत्रों की तरह फूट पड़ी, ऋषियोर मंत्र दृष्टारः, ऋषि मंत्र को जन्म नहीं देता है, ऋषि मंत्र को देखता है साक्षात घटित होते हुए अपनी आंखों के सामने, जो साक्षात करता है उसको वो देखते थे और देखने के बाद उस अनुभूति को लिख लेते थे और लिखने के बाद फिर उसको याद करते थे। लिखत परंपरा भी है, श्रुत परंपरा भी है, और उसको फिर जेल से रिहा होने के बाद उन्होंने फिर उसको एक संग्रह का जो रूप दिया। मेरे जिम्मे जो मुझे दिया गया था, उनका जो सारा साहित्य है बड़ा विराट है। दो दर्जन से अधिक प्रकाशित पुस्तकें उनकी वर्तमान समय में बाजार में उपलब्ध हैं।
मेरे पास जो सूचना थी उसमें जो इतिहास के छह स्वर्णिम पृष्ठ हैं उनके, उसके बारे में संक्षेप में ब्यौरा रखने को कहा गया है। इसे सहा सोनेर पाने, मराठी में छह स्वर्णिम पृष्ठ, क्योंकि वह हिंदू धर्म का, हिंदू राष्ट्र का जो सर्वांग सुंदर इतिहास है उसको स्वयं लिखना चाहते थे। काव्य भी लिखा, नाट्य भी लिखा, निबंध भी लिखे, कहानियां भी लिखी, उपन्यास भी लिखे, और उसके साथ साथ जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य था जो उस कालखंड में ब्रिटिश लोग कर रहे थे, भारतीय इतिहास को वह लिख रहे थे, वह बता रहे थे विंसेंट स्मिथ से लेकर के, और जो पूरी परंपरा चली है रॉयल एशियाटिक सोसाइटी के द्वारा जो इंस्पायर्ड है, जिसमें भयानक डिस्टॉर्शन है, उस पर नहीं जाते, लेकिन उन्होंने भारतीय इतिहास को भारतीय आंखों से देखने का प्रयास किया और उसमें से जो एक महान ग्रंथ प्रकट हुआ वह ग्रंथ था इतिहास के छह स्वर्णिम पृष्ठ। आज जो इतिहास पढ़ाया जा रहा है वो सावरकर को अभिप्रेत नहीं था। दुर्भाग्य से पिछले छः वर्षों से हमारे बच्चे छः वर्ष पूर्व यानी 2013-14 में जो सेकंड और थर्ड में थे वो अब एट्थ और नाइन्थ में आ गए। उनको हमने ये जो छः साल पढ़ाया है इसके लिए कौन जिम्मेदार ठहराया जाएगा? मुझे याद है मैं पांचन में सहायक संपादक था, 2004 में सरकार बदली है, दो महीने के भीतर कैबिनेट मिनिस्टर थे अर्जुन सिंह, मीटिंग बुलाई और एक आदेश से कहा कि सारी किताबें वापस करो एनसीईआरटी की। उन्होंने कहा साहब हम नहीं कर सकते। बोले नहीं कर सकते, नहीं पढ़ाई जाएंगे, नोट भेज दो सबको, क्या पढ़ाया जाएगा उसके पहले जो वाजपेयी सरकार आने के पहले जो पढ़ाया जा रहा था उसको रिवाइव करो। हमारे यहाँ ये आदेश भेजने में क्या दिक्कत हमको आई, हमको समझ में नहीं आया आज तक। छह वर्ष से बच्चे पढ़ रहे हैं, मेरी बेटी है एट्थ में है, वो मुझसे पूछती घर में, तो मैं उसको मेरी जो दृष्टि है यानी सावरकर की जो दृष्टि है इतिहास की, उसको बताने का प्रयास करता हूँ, लेकिन टीचर जो बताता है बच्चे वही मानते हैं। पापा तुम ये बता रहे हो, क्लास में ये बता रहे हैं। ब्राह्मणों के मुंह में गोमांस ठूसा गया। अब मैं काशी में रहता हूँ, ऋग्वैदिक परंपरा है, सामवेदिक परंपरा है, वो कहते कहीं ये लिखा ही नहीं है, किसी ग्रंथ में नहीं है। सारे वेद पाठी विद्वान हजारों साल से पढ़ाते चले आ रहे हैं, वो बोल रहे नहीं है, आप एनसीईआरटी बुक्स में पढ़ा रहे हैं, खाइए आप, खाते थे। ये एक अजीब प्रकार की चीज है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जब आएगी तब आएगी, लेकिन यहाँ जो हम सब बैठे हुए हैं ये जरूर मैसेज करना चाहिए। 26 तारीख है आज है, 26 फरवरी है, आज सावरकर का की पुण्यतिथि है, लेकिन 26 मई जो उनका जन्मदिन आएगा, जब नेक्स्ट सेशन चालू होगा देश के तमाम लाखों स्कूलों में, तब ये किताबें नहीं रहनी चाहिए, ये संकल्प करना पड़ेगा।
या वापस लीजिए एक ऑर्डर में, वापस लीजिए। और 2002 के पहले, 2002 से जो पाठ्यक्रम आया था, डॉक्टर जोशी ने जो दी थी किताबें एनसीईआरटी को, सब रिवाइव कर दीजिए, तो उसको लाइए आप, क्या दिक्कत है आपको, क्यों पढ़ा रहे हैं आप छह साल से वही चीजें। खैर, इतिहास को देखने की दृष्टि है। सावरकर ने पानीपत का उल्लेख नहीं किया। 1761 में क्या हुआ, पानीपत में मराठे कैसे हारे, इसके वो विश्लेषण में नहीं गए। 1761 के बाद क्या हुआ, इसके विश्लेषण में गए। और इसलिए पूरा इतिहास उन्होंने भारत की जो शौर्यशाली परंपरा है, गौरवशाली परंपरा है, और जहां से ब्रिटिश इतिहासज्ञों ने परंपरा को देखा, इतिहास कहां से शुरू हो रहा है, हिस्टोरियोग्राफी प्रारंभ कहां से हो रही है भारत की, उन्होंने कहा 323 ईसा पूर्व जो अलेक्जेंडर द ग्रेट वो कह रहे हैं, उसका जो आक्रमण है उसके द्वारा। लेकिन अलेक्जेंडर के आक्रमण का कोई जिक्र भारतीय पुरातत्व में, आर्कियोलॉजी में, किसी भारतीय इंस्क्रिप्शन में, भारत के किसी साहित्य में, लिटरेचर में कोई एविडेंस नहीं है कि सिकंदर नाम का कोई आक्राम आक्रामक जो आक्रांता था वो भारत में आया रहा होगा। इसका डिटेल तो यूनानी सोर्सेज देते हैं, ग्रीक सोर्सेज से हमको पता चलता है कि भारत में एक भयानक आक्रमण हुआ था। भारत सुख को जानने वाला देश है, समृद्धि को जानने वाला देश है, ऐश्वर्य को जानने वाला देश है। इसको जिसको मेगस्थनीज ने कहा है कि ये देश कैसा है इसको समझा नहीं जा सकता इंडिका में, कैसा देश है, तो वो उपमा देता है अपने देश के एक कहानी से, लोक कहानी है जिसमें जो पक्षी है वो जो पक्षी अपनी राख से प्रकट होता है बार बार, अपनी राख में से पुनर्जीवित हो जाता है, ऐसा पक्षी है कि भारत ये ऐसी चिड़िया है जो अपनी राख में से भी पुनर्जन्म लेने की शक्ति रखती है। तो ये चंद्रगुप्त और चाणक्य से 326 ईसा पूर्व जो साम्राज्य खड़ा हुआ है, वीर सावरकर भी भारतीय इतिहास को वहीं से प्रारंभ करते हैं। हालांकि वो यह भी लिखते हैं कि हमारी परंपरा दस हजार वर्ष पुरानी है कम से कम। सुदीर्घ इतिहास में हम पुराने इतिहास को जब शामिल करते हैं तो कम से कम पाँच हजार वर्ष तो उसका कालखंड बनता ही है, लेकिन हम और गहराई में जाएंगे तो दस हजार वर्षों तक जाती है। अब आज स्थिति क्या है, जो सोनौली में मिल गया है, तमाम जो एक्सकेवेशंस नए हुए हैं, राखी गढ़ी का हुआ है, उसके बाद ये सारा इतिहास ही पलटने जा रहा है।
दस हजार वर्ष से भी अधिक कहीं आगे पांच हजार वर्ष पूर्व तो महाभारत हो रही इस देश के अंदर। आज से पांच हजार वर्ष पूर्व, ईसा पूर्व तीन हजार साल। जब महाभारत पांच हजार साल पहले हुई है तो राम का कालखंड कौन सा रहा होगा? अब इस देश में इतिहासकार हो गए हैं, वो बताते हैं कि युधिष्ठिर ने जो renouncing of kingship की थियरी है, राज्य त्याग करता है भारत का राजा, ये कहाँ से सीखा था, कहाँ से इंस्पायर हुए थे युधिष्ठिर? तो जे एन यू के इतिहासकार हैं मैडम, वो कहती हैं जरूर युधिष्ठिर ने सम्राट अशोक से ही सीखा होगा। ये भारत का इतिहास लिखते रहे। भारतीय इतिहास के छठवें स्वर्णिम पृष्ठ में कौटिल्य और चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा सुगठित भारत का जो राजनीतिक तंत्र है और जिसके सामने, जिसके, जिसकी छाया मात्र से, जिसके संकेत मात्र से कि गंगा पार करते ही कैसा भयानक रूप तुम्हारा मुकाबला करने के लिए तैयार खड़ा है सिकंदर, उसको सुन करके सिकंदर पीछे हटता है। यह प्रथम जो स्वर्णिम पृष्ठ है ये सावरकर ने अपने इतिहास में लिया है। उनका जो दूसरा स्वर्णिम पृष्ठ है भारतीय इतिहास का, उसमें वह पाटलिपुत्र में जो बृहद्रथ का शासन है, जो भारतीय शासन को, भारतीय परंपराओं को खंडित कर रहा है, कमजोर कर रहा है, फिर से ऐसी परिस्थितियां खड़ी हो रही हैं, देश में विदेशी आक्रमण प्रबल होगा और सिकंदर के बाद, अलेक्जेंडर के बाद, मिनांडर और इस प्रकार के जो ग्रीक एक्सपेडिशंस थे जो आगे बढ़ रहे थे, उनको रोकने के लिए जो शक्ति चाहिए थी वह कहीं ना कहीं उसमें लैकिंग हो रही थी, समस्या क्रिएट हो रही थी। उसको रोकने के लिए वह जो एक महान कार्य हुआ, पुष्यमित्र शुंग ने भरी खड़ी सेना के सामने ही बृहद्रथ का जो सर है वह धड़ से अलग किया। उस महान सेनापति की याद करते हुए कहा, वह कार्य भारत ने किया और उसके कारण भारत फिर से बचा और ग्रीकों का समूल नाश किया। तो ये भारतीय इतिहास का उन्होंने कहा दूसरा स्वर्णिम पृष्ठ है जिसमें ग्रीक आक्रमण को हमेशा के लिए भारत ने समाप्त कर दिया। और तीसरा स्वर्णिम पृष्ठ कहा जब विक्रमी संवत का प्रारंभ हुआ। विक्रमी संवत आज से यानी ईसा पूर्व सत्तावन, तो आज ये 2020 चल रहा है, इसमें सत्तावन वर्ष और जोड़ देते हैं तो 2077, 2076 वर्ष हो गए विक्रमी संवत को प्रारंभ हुए। वह जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य थे, कौन थे? मालवा के थे, उज्जैनी के थे, लेकिन उनके पराक्रम को जिसमें उन्होंने शकारी विक्रमादित्य यह उपनाम धारण किया है, शकों का पूरा विनाश किया है, ग्रीक शक्ति जो फिर से सर उठा रही थी उसका विनाश किया है। ये जो कनिष्क और हुविष्क नाम के जो कुषाणवंशी शासक हुए जिन्होंने भारत में आकर के थोड़ा सा अपना रूप बदल लिया, उनका जो समापन किया, ये जो शकों के पूरे साम्राज्य का अंत करके भारत के अंदर फिर से भारतीय सनातन संस्कृति की पुनर्स्थापना की है, तो उन्होंने कहा ये भारत का तीसरा स्वर्णिम पृष्ठ है। और भारत का जो चौथा स्वर्णिम पृष्ठ है, जिसको अभी हमने काशी हिन्दू विश्वविद्यालय में एक सेमिनार करके फिर से रिवाइव करने का प्रयास किया, इतिहास के छह स्वर्णिम पृष्ठ में वीर सावरकर उस अध्याय को देख रहे हैं जिसको भारतीय इतिहास के बड़े बड़े धुरंधरों ने अनसुना कर दिया, अनदेखा कर दिया। वो कैसा इतिहास था? सावरकर लिखते हैं अपनी पुस्तक में कि जो दुनिया के अंदर सबसे आक्रामक, सबसे बर्बर, सबसे खतरनाक, सबसे खूंखार जाति है, जिसके सामने दुनिया के बड़े बड़े साम्राज्य पड़े, जो मैंने कविता सुनाई, यूनान मिस्र रोमा मिट गए जहां से, जिसको कवि इकबाल ने भी गाया कि यूनान मिस्र मिट गए और कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। वो जो गीत है, तो इनको मिटाने वाली कौन सी दुर्दांत शक्ति थी संसार के भीतर? उस दुर्दांत शक्ति का जिक्र वीर सावरकर करते हैं कि हूण थे। इन्हीं हूणों ने रोमन साम्राज्य को घुटने टिकवा दिया। जो बर्बर सम्राट, हूणों का बर्बर सम्राट अटीला था, उसके सामने ही Eastern Roman Empire, Western Roman Empire दोनों की धज्जियां उड़ा दी। जो फ्रांस है वो प्राचीन गाल जिसको कहते हैं, काल के गाल में समा गया। और ये जो अंग्रेज जाति थी उसको भाग करके समंदर में नावों में शरण लेनी पड़ी। वो दिन याद करते हैं जिससे इटली में ये जो वेनिस जैसे शहर खड़े हुए, समंदर के अंदर जो शहर खड़े हुए, बोले क्यों खड़े हुए? हूणों के डर से खड़े हुए। हूणों की इस भयानक रूप को देख करके ये सारा का सारा आपका जो इजिप्ट है, मिस्र है, थर्रा उठा आज मिस्र में देखने के लिए केवल पिरामिड ही बचे हुए हैं। मिस्र की, प्राचीन मिस्र की जो सभ्यता है, संस्कृति है, वो खंडहरों में ही देखने को मिलती है। प्राचीन रोमन एम्पायर केवल खंडहरों में ही देखने को मिलता है। और तीसरा उन्होंने कहा कि जो अलेक्जेंडर आया था भारत को चढ़ाई करने, विश्व विजेता बनने, इसी सिकंदर के मरने के डेढ़ सौ साल के भीतर उसके देश की इन्हीं हूणों ने ईंट से ईंट बजा दी। वह यूनान भी देखते ही देखते धूल धूसरित नष्ट हो गया दुनिया की धरती से। यूनान मिस्र रोम मिट गए तो मिट गए, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, वह हस्ती क्या है उसको कोट करते हैं। ये हस्ती क्या है कि भारत का जो यह छत्रबल है, भारत का जो बाहुबल है, भारत के युवाओं के अंदर जो धड़कता हुआ बहता हुआ रक्त है उनके पुरखों का, जो भारत को बार बार बचाने के लिए उनको आवाज देता है। कहते कौन वह वीर था, वीर कर्मा, जिसको उन्होंने भारतीय इतिहास का चौथा स्वर्णिम पृष्ठ कहा है अपनी पुस्तक में। बहुत बड़ी पुस्तक है यह।
जो चौथा स्वर्णिम पृष्ठ है, कहा पच्चीस छब्बीस साल का वो महान योद्धा जिसका नाम इतिहास में स्कंदगुप्त विक्रमादित्य के नाम से अमर हुआ, वह समुद्रगुप्त का प्रपौत्र था। चंद्रगुप्त द्वितीय समुद्रगुप्त के पौत्र का बेटा था। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय का वह प्रपौत्र था, कुमारगुप्त का बेटा था। और कैसा जब कहते हैं कि चार ईस्वी सन चार सौ तिरपन में यह वीर सावरकर लिख रहे हैं कि जब वह खबर मिली तक्षशिला यूनिवर्सिटी हूणों ने बर्बाद कर दी, मटियामेट कर दी, तक्षशिला का बिल्कुल ईंट से ईंट उखाड़ दी, तब गुप्तचरों ने जो समाचार भेजा पाटलिपुत्र में, उसको देख करके उस समय के जो तत्कालीन सम्राट थे, साठ पैंसठ साल की उम्र हो गई थी कुमार गुप्त, उनकी छाती कांप उठी। क्यों? कौन लड़ेगा युद्ध? और अनेक इतिहासकारों ने, राधा कुमुद मुखर्जी हैं, परमेश्वरी लाल गुप्त हैं, प्रोफेसर आर सी मजुमदार हैं, आचार्य वासुदेव शरण अग्रवाल हैं, इन सब लोगों ने उस इतिहास को गहराई से परखा है, देखा है कि आखिर हुआ क्या था उस सदी में। 400 ईस्वी सन चार सौ तिरपन चौवन की बात है। उसको वीर सावरकर भी कोट कर रहे हैं। ये इतिहास उन्होंने कहाँ से मिला? क्योंकि जो भारतीय इतिहास के छह स्वर्णिम पृष्ठ पुस्तक है, ये उनकी आखिरी पुस्तक है। यह उन्नीस सौ छप्पन में छपी है और इसका जो द्वितीय खंड है उन्नीस सौ तिरसठ या चौसठ में प्रकाशित हुआ है। उन्नीस सौ छियासठ में वो संसार छोड़कर चले गए। इसी पुस्तक के आधार पर वो चाहते थे कि हिंदू धर्म का, हिंदू राष्ट्र का एक विशाल काय विश्वकोश और विराट इतिहास हम लोग खड़ा करें, वो चाहते थे। लेकिन यहां देखिए, यह जो पच्चीस साल का युवक है कि वो स्कंदगुप्त विक्रमादित्य भारत की धरती पर पैदा हुआ और जब राज्य थर्रा रहा था, पाटलिपुत्र का सिंहासन कांप रहा था हूणों की थर्राहट से, तब उस महाबली ने, उस महायोद्धा ने अपने पिता से कहा, पिताजी यह कार्य मैं करूंगा, हूणों का उत्तर मैं दूंगा। उनके अन्य भाई पीछे हट गए थे। वो पूरी फिल्म की कहानी है, क्योंकि वो दूसरी माता का बेटा था। जो पहली बड़ी माता थी, नाम था अनंता देवी। अनंता देवी चाहती थी हूणों से समझौता करके पश्चिमी भारत उनके हवाले कर दे, हम इधर आनंद से शासन करें। और उनका जो बेटा पुरुगुप्त था वह मुकाबले में जाने को संभवतः तैयार नहीं था, या तैयार था भी तो अनमने मन से था। लेकिन इस चौबीस साल के योद्धा ने, उस रणबांकुरे ने स्वयं ही, जिसको कहते हैं लक्ष्मी स्वयं वरे यांचकारा, जूनागढ़ में उसका जो अभिलेख मिला है, जूनागढ़ में गिरनार पर्वत पर स्कंदगुप्त का अभिलेख है। गाजीपुर जो उत्तर प्रदेश में है, उसमें भीतरी नाम का स्थान है, वहां एक महान शिलालेख लगा हुआ है। रीवा सूफिया में शिलालेख मिला हुआ है, इंदौर में शिलालेख मिला हुआ है, गोरखपुर के पास कुशीनगर है, वहां शिलालेख मिला हुआ है। और उसका जो राज चिन्ह था, गुप्तों का राज चिन्ह कौन सा था? गरुड़ राज चिन्ह था। वह गरुड़ आज भी इंडोनेशिया में गरुड़ एयरवेज है, वियतनाम में है, थाईलैंड में है। वही गरुड़, उसी का पटदार अभी कल चले गए यहाँ से, उनके भी झंडे में, उनके भी राज चिन्ह में वही गरुड़ बैठा हुआ है अमेरिका में।
मैं नहीं जानता उसका क्या संबंध है भारत से, लेकिन गरुड़ भारत का राज्य चिन्ह था, परम भागवत शासन था। ये सब लिख रहे वो कह रहे हैं कि कैसा योद्धा था। कथा सरित सागर में वर्णन आता है, बारह वर्ष तक दोनों भुजाओं में तलवार लिए वह बाहुबली अपनी चतुरंगणी सेना के साथ पाटलिपुत्र से पेशावर तक इधर उधर खलबल दलबल चलता बरता था। गुजरात जिस पर हूणों ने कब्जा कर लिया था, उस गुजरात को सब बाहुबली ने अपने बाहुबल से खाली कराया। कश्मीर पर हूणों ने कब्जा कर लिया था, पूरे कश्मीर को खाली कराया। और भीतरी का जो शिलालेख है वो कहता है कैसा वीर था, हूणैर्यस समागत स समरे दोरभ्याम धारा कंपिता भीमावर्त करस्य। हूणों के सामने आने पर दोनों भुजाओं में तलवार लिए वो महायोद्धा जब आगे बढ़ता था, उसके शौर्य को देखकर ऐसा लगता था जैसे पृथ्वी कांप उठी हो, पृथ्वी कांप उठी हो। कोई रियायत नहीं, कोई मुरव्वत नहीं। और सारे हूणों को बीन बीन करके, खदेड़ खदेड़ करके उसने पेशावर पार किया, एक पूरी जाति का समूल विनाश किया। का बर्बरता भारत में नहीं चलेगी, असहिष्णुता भारत में नहीं चलेगी। भारत में रहना है तो तीन रास्ते हैं। एक रास्ता तो है जहां से आए हो वहां से वापस चले जाओ, दूसरा रास्ता है तुमको यहां रहने देंगे, असहिष्णुता छोड़ करके सहिष्णु हो जाओ। और अगर ये दोनों रास्ते तुम्हें स्वीकार नहीं है तो तीसरा एकमात्र रास्ता है, तुम्हारी गर्दनें हैं बाहुबली की तलवार है, और कोई रास्ता नहीं। ये ऐसा योद्धा स्कंदगुप्त, उसका जो जिक्र किया है। और उसके बाद जो चार सौ सड़सठ में स्कंदगुप्त का अंत होता है और 530 तक ये जो हूणों के बेटे थे, खिंगिल नाम का हूण था, वो सेनापति बनकर उसने भारत पर चढ़ाई की, समाप्त हुआ। इसके बाद आचार्य वासुदेव शरण अग्रवाल कहते हूणों का क्या हुआ, हूण इसी भूमि पर शिव शिव जपने लगे। ये हूण कैसे थे आप कल्पना करिए। अवनिजेश जी, ये सारी चीन की दीवार हूणों के भय से खड़ी हुई है। कितने किलोमीटर की दीवार है, कितने किलोमीटर की दीवार है चीन की दीवार? बीस हजार किलोमीटर लंबी है, दस फीट न्यूनतम है, चालीस फुट, और चौड़ी कितनी है? चार घोड़े टकबक टकबक मीलों तक चले जाते हैं। ऐसी दीवार पंद्रह फीट चौड़ी। क्या कोरोना वायरस का कहर है, जितना बड़ा कहर चीन ने झेला था हूणों का। उस हूणों के कहर को जब स्कंदगुप्त ने इस देश में अंतिम, उसको जो है अंतिम जवाब दिया, उसका विनाश किया, तो ये फ्रांस के इतिहासकार सिल्वा लेवी हैं, वो किसी स्रोत से बताते हैं, चाइनीज स्रोत से, चाइना में खुशी की लहर दौड़ गई। क्यों? जिन हूणों को मारने के लिए, समाप्त करने के लिए, बचने के लिए हम 400 साल से 600 साल से दीवार बना रहे हैं, उन हूणों का भारत में समूल सफाया कर दिया उस महायोद्धा ने।
और कहते हैं कि चीन के सम्राट ने उत्सव किया और भारत में पाटलिपुत्र को मैसेज भेजा भारत के राजदूत के द्वारा कि आपके सम्राट ने अपने देश की संप्रभुता का मान किया है, विश्व मानवता की रक्षा की है, उनको हम बधाई देते हैं। यह है भारत का इतिहास। मैं संक्षेप करता हूं क्योंकि समय समाप्त हो रहा है। जो दो, ये चौथा अध्याय है भारतीय इतिहास का, चौथा स्वर्णिम पृष्ठ, और जो पांचवां अध्याय है, वो पांचवां जो अध्याय है उसमें जो उसका इंटरवल है वह मराठों ने अटक में भगवा ध्वज फहरा करके किया था। बोले सत्रह सौ इकसठ मत याद करो, अटक में जो भगवा फहरा था उसको याद करो। अठारह सौ अठारह में महाराजा रणजीत सिंह ने काबुल गजनी से लेकर के कश्मीर तक जो केसरिया फहराया था उसको याद करो। सत्रह सौ इकसठ क्या याद करते हो? एक एक हिसाब बराबर कर दिया, सारा बदला पूरा किया मराठों ने, रघुनाथ राव ने, और उसके पहले बाजीराव पेशवा, नादिर शाह, सारे आक्रमणों को याद दिलाते हैं। कैसा वह सत्रह सौ उनतालीस का संग्राम छिड़ा था इसी दिल्ली में, बाजीराव की सेना इसी ताल कटोरा में आकर आकर के तीन दिन तक इस दिल्ली को घेर कर बैठी रही। सम्राट भाग गया। इच्छा थी बाजीराव की आज केसरिया लाल किले पर फहरा दिया जाए, लेकिन वीरता है, इसी को कहा सद्गुण विकृति। वीर सावरकर ने क्यों वापस लौटे, हिसाब बराबर कर देना था उसी दिन। उसी दिन भगवा फहरा करके लाल किले पर Hindu Rashtra की पुनर्स्थापना कर देनी थी। लेकिन बाजीराव के मन में क्या आया, कुछ समझौता हुआ या नाम मात्र का मुगल शासक यहां स्थापित करके मराठा शासन वहीं से चलेगा रायगढ़ पुणे से, ऐसा सोच करके वह वापस चले गए। अगले वर्ष फिर आएंगे। लेकिन कहते हैं कि बाजीराव पेशवा खरगोन मध्य प्रदेश में उनका शरीर पूरा हो गया, फिर वापस नहीं आए, मौका ही नहीं मिला। और उसका लाभ नादिर शाह ने उठाया। ढाई सौ साल तक मुगलों ने जो दौलत लूटी थी, लाल किले में जमा कर रखी थी, वो सारी दौलत ये नहीं देखा कि इस्लाम का राज चल रहा है, बिल्कुल दरियागंज में खून का दरिया बहाया था। मार्च सत्रह सौ उनतालीस की तारीख गवाह है। और वो खून का दरिया बहा, जामा मस्जिद जो है मुसलमानों की लाशों से पट गई, हिंदू लाशें भी गिरी थीं, लेकिन मुसलमानों की लाशों से नादिर शाह ने खून की होली खेली है इसी लाल किले के सामने। और मुगलों की सारी दौलत जो भारत को लूट करके खड़ी की गई थी, ढाई सौ साल की दौलत दो दिन में ही घोड़े ऊंट सब लात लूट करके तख्ते ताबूत और सारा कोहिनूर टोहिनूर लेकर के चला गया। और कहते गए मराठों को आना नहीं इधर, डर ये था कि बाजीराव आ रहा है पीछे से। लिख रहे हैं हमारे वीर सावरकर की क्यों भाग गया नादिर शाह, रुका क्यों नहीं? उसको मालूम था कि जो तुमने लूट लिया है वो चढ़ा चला आ रहा बाजीराव पीछे से, अगले दिन सब ले जाएगा वापस, इसलिए कहा उसके आने के पहले यहां से निकल चलो। वो निकल गया। कि अब्दाली क्यों नहीं रुका, उसको भी मालूम था कि बच नहीं पाएंगे, मारे जाएंगे, भाग गया।
तो ये जो पांचवा स्वर्णिम पृष्ठ था वह था अटक से कटक तक जो भगवा शासन फिर से स्थापित हो गया भारत के अंदर, और उसमें सिखों के इतिहास को बड़ी मार्मिकता से याद करते हैं। यहाँ जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, मैं बहुत तेजी से ट्रेन आगे बढ़ा रहा हूँ। सारी जो सद्गुण विकृति है उसमें रोटी बंदी है, लोटा बंदी है, बेटी बंदी है, जाति बंदी है, समुद्र बंदी है। ये जो सप्त बंदियां हैं जो हिंदुओं ने अपने ऊपर ही सब प्रकार के भेद आरोपित किए, उसको वीर सावरकर खारिज करते हैं। तुमने क्या किया है अपने साथ, अपने देश बंधुओं के साथ, अपने देश जीवन के साथ? अपने उस राष्ट्र को याद करो जो वेदों ने स्थापित किया, उस राष्ट्र की पुनर्स्थापना के लिए जैसा नेतृत्व चाहिए उसको सावरकर याद करते हैं। और ये पूरी पुस्तक में अंग्रेजों के राज्य को तो सोलह पन्ने में समेट देते हैं। छठा अध्याय जो है वो अंग्रेजों पर है। कहा हमने इन्हीं आंखों से जिसका सूरज अखंड धरती पर कहीं छुपता ही नहीं था, अस्त ही नहीं होता था, इन्हीं आंखों से इस मातृभूमि ने उस विराट सूरज को अस्त करते हुए देखा है। पश्चिमी समुद्र में इस महाशक्ति को हमने समाप्त होते हुए देखा है, जो आए थे कि हमारा भाग्य बदल देंगे। और इस प्रकार से भारतीय इतिहास के जो छह स्वर्णिम पृष्ठ है वह सावरकर पूरा करते हैं। मैं तो अंत में इतना ही बात कहना चाहता हूं कि सावरकर हैं क्या वास्तव में। सावरकर माने सावरकर माने स्वातंत्र, सावरकर माने स्वराज्य, सावरकर माने स्वधर्म, सावरकर माने स्वराष्ट्र, सावरकर माने अविनाशी, सावरकर माने आदि पुरुष, सावरकर माने निर्भय पुरुष, निर्भयता का प्रतीक। जिसको अटल जी ने लिखा था, मैं आदि पुरुष निर्भयता का वरदान लिए आया भू पर, पय पीकर सब मरते आए, मैं अमर हुआ लो विष पीकर, अधरों की प्यास बुझाई है मैंने पीकर वह आग प्रखर, हो जाती दुनिया भस्मसात, हाँ क्षण भर ही जिसको छूकर, भय से व्याकुल फिर दुनिया ने प्रारंभ किया मेरा पूजन, मैं नर नारायण नीलकंठ बन गया, न इसमें कुछ संशय, हिंदू तनमन हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिचय, हिंदू तनमन हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिचय।